हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे चैप्टर सेकंड अकाउंट्स का, जो कि है basic accounting terms. Basic accounting terms के अंदर हम अकाउंट्स की टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में पढ़ेंगे। ऐसी कुछ टर्म्स होती हैं जो सिर्फ अकाउंट्स में ही यूज़ होती हैं, तो जिन चीज़ों के बारे में जो बेसिक्स हैं वो टर्मो टर्मिनोलॉजीज़ उन सब के बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे। जैसे नंबर वन है बिजनेस ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन का मतलब क्या होता है? कुछ लेन देन करना। अब बिजनेस हमने बनाया है तो ऑब्वियसली कुछ लेन देन तो हर किसी से चलता ही रहेगा। तो बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या होती है? An economic activity that affects financial position of the business and can be measured in terms of money. ऐसी एक एक्टिविटी जो क्या है, एक फर्म की फाइनेंशियल पोजीशन को क्या करती है, अफेक्ट करती है। इकोनॉमिक एक्टिविटी हमने बिजनेस स्टडीज़ में पढ़ा था, जो प्रॉफिट अर्न करने के लिए हम एक्टिविटीज़ करते हैं वो होती हैं आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। अब ऐसी कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, क्योंकि हम बिजनेस चला रहे हैं तो हमारा मेन मोटिव है प्रॉफिट अर्न करना। अब बिजनेस के अंदर हम ऐसी कोई भी एक्टिविटी करते हैं जिससे हमारे बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन पर अफेक्ट पड़ता है। फाइनेंशियल पोजीशन किससे रिलेटेड होती है? एक बिजनेस की एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ से। ऐसी कोई भी ट्रांजैक्शन जिसको आप मनी की मनी की फॉर्म में मेज़र कर सकते हो, और दूसरा जब वो अगर आपकी एसेट्स या लायबिलिटीज़ को अफेक्ट कर रही है उसे हम बोलते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शन। एग्जाम्पल क्या है? Purchase of goods for use in business. अब आपने कोई भी गुड्स परचेज किए हैं जो आपने सेल करने हैं आगे, तो जो भी आपने वो परचेज़ किया है उसे आपके पास गुड्स आ गए, लेकिन आपने उसके बदले में उसको कैश दे दिया। अब वो जो गुड्स हैं उसको हम मनी की फॉर्म में भी मेज़र कर सकते हैं कि ये गुड्स कितने के हैं, और जब हम उसको हमारी ट्रांजेक्शन हो जाएगी तो वो हमारी फाइनेंशियल पोजीशन को भी क्या करेगी, अफेक्ट करेगी, क्योंकि अगर हमारा कैश जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है हमारी एसेट्स कम हो जाएंगी। तो ये होती है बिजनेस ट्रांजैक्शन। अब जितनी भी ये छोटी छोटी टर्म्स हैं आगे हम इन सबको डिटेल में पढ़ते हैं। नेक्स्ट है account. Account refers to a summarised record of relevant transaction of particular head at one place. Account का क्या मतलब है? जैसे एक मंथ का हमने क्या किया, एक पर्सन है कोई जिससे हम गुड्स परचेज करते हैं, एक्स वाई जेड कोई भी पर्सन है, तो वो क्या है हमारा जिसे हम गुड्स परचेज़ कर रहे हैं, तो उसके साथ तो हमारी ट्रांजैक्शंस चलती रहेंगी, हम परचेज़ करते ही रहेंगे। हमने फर्स्ट को भी परचेज़ किया, हमने फिफ्थ को भी परचेज़ किया, हमने फिफ्टीन को भी परचेज़ किया, तो ये क्या है, हमारी ट्रांजैक्शन उसके साथ चलती रहेंगी। जब हम इन सारी ट्रांजैक्शन को एक ही जगह पर इकट्ठा कर देते हैं, मतलब उसके साथ जितनी भी ट्रांजैक्शन हुई है उसकी एक समरी फॉर्म में निकाल लेते हैं कि अब हमने उसको कितना देना है या फिर हमने उसको कितना दे चुके हैं या उससे कुछ लेना है, तो ये जब हमको पता चल जाता है तो उसे क्या बोलते हैं, Account. All accounts are divided into two sides. The left side of an account is called debit side and right side of an account is called credit side. हर एक अकाउंट को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक डेबिट साइड होती है, एक क्रेडिट साइड होती है। ये तो हम आगे आगे जब अकाउंट्स बनाएंगे तो भी हमें पता चल जाएगा। अकाउंट का जो सिंपल सा मीनिंग क्या है, जब एक पर्सन की ट्रांजेक्शन को आप एक ही जगह पर इकट्ठा कर देते हो, उस पर्सन के साथ जितनी भी आपकी ट्रांजेक्शन हुई है उसकी जब समरी प्रिपेयर कर लेते हो तो वो आपका होता है अकाउंट। नेक्स्ट है कैपिटल। जो भी बिजनेस का ओनर है वो कुछ पैसा लेकर आएगा बिजनेस में, बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। जो उसने पैसा ओनर ने बिजनेस में लगा रखा है उसे हम बोलते हैं capital. Amount invested by the owner in the firm is known as capital. जो भी ओनर ने बिजनेस में पैसा लगाया उसे हम कैपिटल कहते हैं। It may be brought in the form of cash और एसेट बाय the owner. अब ओनर वो कैश में भी लेकर आ सकता है और हो सकता है एसेट्स अगर उसके पास पड़ी हैं तो वो एसेट्स के फॉर्म में भी अपना बिजनेस, अपने बिजनेस के अंदर कुछ इन्वेस्ट करे तो वो क्या हो जाएगी, कैपिटल। नेक्स्ट है ड्राइंग्स। जब भी ओनर अपने पर्सनल यूज़ के लिए बिजनेस से पैसा निकालता है उसे हम बोलते हैं ड्राइंग्स। अब हमने बिजनेस स्टार्ट किया तो अब जो भी हमारे पर्सनल एक्सपेंसेस हैं, यानी कि घर के हाउस होल्ड एक्सपेंसेस या कुछ भी, तो उसका पैसा भी तो हम कहाँ से निकालेंगे, बिजनेस से ही निकालेंगे। तो जब ओनर अपने ही बिजनेस में से अपने पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए, हाउस होल्ड एक्सपेंसेस के लिए पैसे निकालता है उसको हम बोलते हैं drawings. The money or goods or both withdrawn by owner from business for personal use is known as drawings. Owner personal use के लिए जब कुछ निकालेगा उसे हम बोलेंगे ड्राइंग्स। एग्जाम्पल्स क्या हैं? Purchase of car for wife by withdrawing money from business. अब बिजनेस से पैसा निकाल के उसने अपनी वाइफ के लिए कार परचेज की तो वो उसके पर्सनल एक्सपेंसेस हो गए, अपनी वाइफ के लिए कर रहा है, चाहे अपने लिए भी कार परचेज करता है तो वो उसके पर्सनल एक्सपेंस होते, तो वो क्या हो जाती हैं, ड्राइंग्स। नेक्स्ट है एसेट्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म जो आगे आगे हमारी चलती ही रहेगी। एसेट्स क्या होती हैं? ऐसी कोई भी चीज़ जिससे आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलता है वो होती हैं आपकी assets. Assets are valuable and economic resources of an enterprise useful in its operations. जो भी आपके बिजनेस की एक्टिविटीज़ हैं उनको चलाने में आपको हेल्प करेंगी, लॉन्ग टर्म के लिए होती हैं, प्रोडक्शन में हेल्प करती हैं और जिससे आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलेगा वो सब क्या होती है, एसेट्स। जैसे आपके बिजनेस के अंदर कोई मशीनरी है जिससे आप गुड्स की प्रोडक्शन करते हो, तो मशीनरी एक तो लॉन्ग टाइम के लिए चलेगी, दूसरा प्रोडक्शन में भी हेल्प कर रही है, तीसरा आप उस मशीनरी की वजह से प्रोडक्शन कर रहे हो और उसको सेल करके प्रॉफिट कमाओगे तो आपको बेनिफिट भी मिलेगा उसका फ्यूचर में, तो वो आपकी क्या हो जाती हैं, एसेट्स।
अब एसेट्स को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, current assets and non current assets. Current assets का क्या मतलब है? ऐसी एसेट्स जो आपको बेनिफिट तो प्रोवाइड करेंगी लेकिन सिर्फ एक साल तक। टाइम पीरियड है, दोनों के अंदर कुछ डिफरेंस नहीं है, दोनों एसेट्स आपको फ्यूचर में क्या कर रही हैं, बेनिफिट प्रोवाइड कर रही हैं, लेकिन जो मेजर डिफरेंस है वो क्या है, करंट एसेट्स आपको सिर्फ एक साल तक बेनिफिट प्रोवाइड करती है और नॉन करंट एसेट्स आने वाले कई सालों तक हमको बेनिफिट प्रोवाइड करती है। तो current assets are those assets which are held for short period and can be converted into cash within one year. ऐसी एसेट्स जो आप उसको एक साल तक यूज़ करोगे और एक साल के अंदर ही आप उसको कैश में कन्वर्ट कर लोगे, वो आपकी होंगी करंट एसेट्स। जैसे स्टॉक, स्टॉक होता है कि जो आपने गुड्स बनाए हैं, जो गुड्स सेल करने हैं, तो उसको आप सालों साल तो नहीं संभाल के रखोगे, आप उसको क्या करोगे, एक साल के बीच में सेल कर ही दोगे। तो वो क्या होती हैं, क्योंकि आप उसको एक साल के अंदर सेल कर दोगे तो वो कैश में कन्वर्ट हो जाएँगे, तो वो आपकी होती हैं current assets. Non current assets क्या होती हैं? Non current assets are those assets which are hold for long period and use for use for normal business operation. अब हमने यही मेजर डिफरेंस किया था कि करंट एसेट्स को आप एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट कर दोगे या एक साल तक वो आपको बेनिफिट प्रोवाइड करेंगी, और नॉन करंट एसेट्स लंबे समय तक आप यूज़ करते हो। तो नॉन करंट एसेट्स वही हैं जिसको आप लॉन्ग टाइम तक यूज़ करते हो और जो आपके बिजनेस के डेली रूटीन के बिजनेस डेली रूटीन के एक्टिविटीज़ हैं, फंक्शंस हैं, उसमें आपको हेल्प करती है। जैसे एग्जांपल क्या है, लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी। अब ये कोई भी चीज़ है, हम एक साल के अंदर तो उसको नहीं बेच देते, हम उसको लेते हैं, खरीदते हैं किसके लिए, ताकि हम उसको लंबे समय तक यूज़ कर सकें। आगे नॉन करंट एसेट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, tangible assets and intangible assets. Tangible assets कौन सी होती हैं? जिसको आप टच कर सकते हो, जिसको आप देख सकते हो, ठीक है। Tangible assets are those assets which have physical existence and can be seen and touched. जिसको आप देख भी सकते हो, आप टच भी कर सकते हो। जैसे कोई मशीनरी है, उसको आप देख भी सकते हो, टच भी कर सकते हो। फर्नीचर है, देख भी सकते हैं, टच भी कर सकते हैं। तो मेन क्या है, जिसको आप देख सकते हो, टच कर सकते हो, वो तो होती है टेंजिबल एसेट्स। और जो इंटेंजिबल एसेट्स होती हैं, इसको ना तो आप देख सकते हो और ना ही आप टच कर सकते हो, लेकिन फिर भी आपको उन चीज़ों का फ्यूचर में बेनिफिट मिलता है। जैसे एग्जाम्पल क्या है, गुडविल। गुडविल होती है एक बिजनेस की रेपुटेशन क्या है मार्केट के अंदर। अगर गुड अगर बिजनेस की रेपुटेशन अच्छी है मार्केट में तो ऑब्वियस सी बात है वो गुड्स को ज़्यादा सेल करेंगे, उसकी सेल्स ज़्यादा होंगी, सेल्स ज़्यादा होंगी तो प्रॉफिट्स ज़्यादा होंगे। तो हमको उस चीज़ का बेनिफिट तो मिल रहा है, लेकिन क्या हम रेपुटेशन को टच कर सकते हैं, सीन कर सकते हैं? नहीं। तो वो होती हैं इंटेंजिबल एसेट। इसके अलावा पेटेंट है, ट्रेडमार्क है। तो पेटेंट ट्रेडमार्क क्या होता है? पेटेंट होता है अगर आप किसी चीज़ के ऊपर राइट ले लेते हो कि आप ही उसको यूज़ कर सकते हो, आपके अलावा कोई उसको यूज़ नहीं कर सकता।
तो जब तक आपका उसके ऊपर पेटेंट राइट है कि आप सिर्फ आप ही यूज़ कर सकते हो, तो उसकी अलग से मार्केट में पहचान होगी, उससे आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। तो ये भी एक राइट होता है, सिर्फ डॉक्यूमेंट्स होते हैं, इसको आप रियल में ना, इसकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती, ना सीन कर सकते हैं ना टच कर सकते हैं। इसके अलावा टेंजिबल इंटेंजिबल एसेट्स के अलावा फिक्टिशियस एसेट्स होती हैं। फिक्टिशियस एसेट्स का क्या मतलब होता है? फिक्टिशियस का मतलब होता है फेक। ऐसी एसेट्स जिसका आपको फ्यूचर में कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, फिर भी हम उसको एसेट्स के अंदर दिखाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आती है लायबिलिटीज़। जब भी हम बैलेंस शीट बनाएंगे दो ही चीज़ें होंगी main, assets and liabilities. Assets हम ऑलरेडी कर चुके हैं, लायबिलिटीज़ लायबिलिटीज़ क्या होती है? जो आपको फ्यूचर में पेमेंट्स करनी है, जो हमने लोगों का पैसा वापस करना है, वो होती हैं आपकी liabilities. Liabilities are obligation और debts that an enterprise has to pay after some time in future. जब आपको फ्यूचर में कुछ टाइम बाद वो पे करना है तो वो आपकी लायबिलिटीज़ हो जाती हैं। दो तरह से इसको डिवाइड कर सकते हैं, जैसे एसेट्स को किया था, current liabilities and non current liabilities. Current liabilities फिर से वही होंगी जिसको आपने एक साल के अंदर अंदर पे करना है, वो आपकी करंट लायबिलिटीज़ होंगी, और जिसको एक साल के बाद पे करना है वो आपकी नॉन करंट लायबिलिटीज़ होंगी। Current liabilities are obligations or debts that are payable within a period of one year. Example, creditors, bills payable, etcetera. अगर आपने किसी से क्रेडिट पर कुछ परचेज किया तो हम उसको एक साल के अंदर तो पे कर ही देंगे, इससे ज़्यादा तो नहीं लटकाएंगे। तो वो क्या है, वो आपकी हो जाती हैं करंट एसेट जिसको आप एक साल के अंदर पे कर देते हो। और non current lia sorry current liabilities, non current liabilities कौन सी होती हैं? Those obligation और debts that are payable after a period of one year, जिसको एक साल के बाद आप पे करेंगे। जैसे कोई बैंक लोन है जो आपने पाँच साल के लिए ले रखा है, या डिवेंचर्स हैं, ये भी एक टाइप का लोन होता है जिसको आपने तीन साल या पाँच साल के लिए, इनका टाइम पीरियड अलग अलग होता है, पर मोस्टली वन ईयर से ज़्यादा होता है। तो ये किस में आ जाएंगी? नॉन करंट लायबिलिटीज़ में। Then आता है रिसिप्ट्स। रिसिप्ट्स का मतलब होता है आपके बिजनेस में पैसा आ रहा है। अब दो तरह से रिसिप्ट्स को हम डिवाइड कर सकते हैं, एक तो होती है रेवेन्यू रिसिप्ट्स, एक होती है कैपिटल रिसिप्ट। इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है? रेवेन्यू रिसिप्ट क्या होती है? जो आपके बिजनेस का, जो आपका मेन बिजनेस है, जिस, जिसका, जिस भी चीज़ में आप डीलिंग कर रहे हो, जो आपका मेन बिजनेस है, अगर आपको उससे कुछ मिलता है, मतलब पैसे मिलते हैं, जो रिसीव होते हैं पैसे, वो तो होते हैं आपके रेवेन्यू रिसिप्ट्स। और जिस चीज़ का आपका बिजनेस नहीं है फिर भी आपको कुछ पैसा मिल रहा है, तो वो आपकी होती हैं capital receipt. Revenue receipt recurring in nature होती हैं, मतलब रोज़ बिजनेस चल रहा है तो उससे रिलेटेड आपको पैसे मिलते रहते हैं। और जो कैपिटल रिसिप्ट्स होती हैं वो कभी-कभी मिलती हैं। देखते हैं, revenue receipts are those receipts which are occurred by normal operation of business like money received by sale of business products.
आपका जिस भी कपड़े का बिजनेस है जैसे, तो रोज़ आप कपड़ा बेच रहे हो, आपको पैसा मिल रहा है, वो आपकी क्या है, रेवेन्यू रिसिप्ट, क्योंकि वो आपको रेकरिंग भी है, मतलब रोज़ भी मिल रही है, और आपका क्या है, नॉर्मल ऑपरेशन ऑफ बिजनेस, मतलब आपका जो बिजनेस फॉर्म हुआ हुआ है वो इसी चीज़ के लिए फॉर्म हुआ है। Capital receipts are those receipts which are occurred by other than business operation. अब इसके अंदर जो आपका बिजनेस है, आपको पैसा वहाँ से नहीं और किसी चीज़ से मिल रहा है। Like money received by sale of fixed asset. मैंने एक बिजनेस चला रही थी, मेरा कपड़े का बिजनेस था, और जो भी मेरे पास अलमीराज वगैरह पड़ी थी जहाँ पर मैं वहाँ कपड़ा लगाती थी, तो वो मैंने सेल कर दी, तो वो तो मेरे बिजनेस से रिलेटेड तो नहीं है, तो मेरा जो बिज़नेस है वो तो कपड़े का है। अगर मैं फर्नीचर सेल कर रही हूँ अपने शॉप का, तो वो क्या होगी, अगर उससे मुझे कुछ बेनिफिट होता है तो वो आपकी कैपिटल रिसिप्ट्स होती हैं। नेक्स्ट आता है एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा। तो इसके अंदर भी ये दो टाइप का है, revenue expenditure and capital expenditure. जिस तरह से हमने revenue receipt and capital receipt की थी, वैसे ही ये होता है। जब आप अपने बिजनेस से रिलेटेड खर्चे करते हो, मतलब आपने कपड़ा खरीदा तो उसके लिए जो पेमेंट की वो आपके कौन से हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हैं। और उसके अलावा जैसे अगर हम फिर से हम कहें कि फर्नीचर खरीदा अपनी शॉप के लिए, तो वो आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर हैं। It is the benefit of expenditure is received within a year, it is called revenue expenditure, for example rent, interest etcetera. जैसे आपने शॉप वगैरह ले रखी है तो बिजनेस के लिए आप क्या कर रहे हो, रेंट वगैरह पे कर रहे हो, तो वो तो आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो जाएंगे। और कैपिटल एक्सपेंडिचर कौन से होंगे, received from more than one year, it is called capital expenditure. जैसे परचेज ऑफ मशीनरी जो आप कभी-कभी करते हो, जैसे मशीनरी परचेज की, तो वो क्या हो गई आपकी कैपिटल एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट आता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये भी एक एक्सपेंडिचर का टाइप है। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, जिसके अंदर आप एक ही बार सारा खर्चा कर देते हो, लेकिन उसका जो बेनिफिट आपको मिलता है वो आगे आने वाले कई सालों तक मिलता है। इसके अंदर जो मेन एग्जांपल हम हमेशा लेकर चलते हैं वो होता है एडवर्टीजमेंट का। एडवर्टीजमेंट के ऊपर हमने जैसे एडवर्टीजमेंट बनवा ली अपने प्रोडक्ट के लिए और उसके ऊपर आपका खर्चा आया एक लाख रुपया, ठीक है। तो अब जो एडवर्टीजमेंट है वो आगे आने वाले पाँच साल के लिए आपको क्या करेगी, बेनिफिट प्रोवाइड करेगी। तो हम क्या करते हैं, एक लाख का खर्चा इसी साल नहीं दिखाते, हम उस एक लाख को, क्योंकि हमको बेनिफिट पाँच साल में मिलने वाला है, तो हर साल जैसे एक लाख डिवाइडेड बाय फाइव करेंगे तो हमारा पर ईयर का खर्चा कितना हुआ, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। तो हम क्या करते हैं, हर साल twenty thousand profit and loss account में दिखाते हैं, मतलब बीस हज़ार हर साल खर्चा दिखाएंगे, एक लाख का खर्चा इकट्ठा नहीं दिखाएंगे, क्योंकि उससे फिर आपके क्या होते हैं, प्रॉफिट्स बहुत गिर जाते हैं। क्योंकि आपको बेनिफिट आने वाले पाँच सालों के लिए मिलने वाला है तो हम खर्चा भी पाँच साल ही दिखाएंगे।
There are certain expenditure which are revenue in nature but benefit of which is derived over number of years. अब जैसे एग्जाम्पल भी दे रखा है ह्यूज एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर, एडवर्टीजमेंट के ऊपर आपने बहुत खर्चा किया और आगे आने वाले कई सालों तक आपको उसका बेनिफिट मिलने वाला है, तो हम एक ही साल में सारा खर्चा ना दिखाकर आगे आने वाले जितने भी साल हमको उसका बेनिफिट मिलेगा उतने ही ईयर्स में डिवाइड कर देंगे। नेक्स्ट आता है cost. Cost refers to expenditure incurred in acquiring, manufacturing and processing goods to make it saleable. कोई भी गुड्स के ऊपर, गुड्स को प्रोड्यूस करने के ऊपर जितना भी आपका खर्चा आया वो उसकी क्या होती है, कॉस्ट। जैसे आप पेन बना रहे हो और पेन बनाने के ऊपर पूरा का पूरा खर्चा पाँच रुपये आया है तो वो पाँच रुपये उस पेन की क्या हो गई, कॉस्ट हो गई। ठीक है, इसी से रिलेटेड एक और टर्म होती है रेवेन्यू। रेवेन्यू क्या होता है, प्रॉफिट प्लस कॉस्ट। जैसे पाँच रुपये का था हमारा जो पेन था उसको बनाने का खर्चा पाँच आया और दो रुपये हमने उसके ऊपर प्रॉफिट जोड़ के हमने उसको सात रुपये का सेल कर दिया, तो हमारा रेवेन्यू क्या हो जाएगा, रेवेन्यू हमारा हो जाएगा सेवन। जैसे कॉस्ट पाँच थी, दो का प्रॉफिट ऐड किया और रेवेन्यू हमारा सेवन हो गया। नेक्स्ट आता है expenses. Cost incurred by a business for earning revenue are known as expenses. यानी कि जो भी आप अपना बिजनेस कर रहे हो उसको क्या कर रहे हो, चलाने के लिए जो भी आपका खर्चा आ रहा है वो आपके होते हैं एक्सपेंसेस। जैसे rent, wages, salary, interest etcetera. जैसे आपका कोई बिजनेस है तो आप रेंट पे कर रहे हो जिस बिल्डिंग में आप काम करते हो, जो लेबरर्स हैं उनको वेजेस पे कर रहे हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको सैलरीज पे कर रहे हैं, तो ये सब क्या होते हैं एक बिजनेस के एक्सपेंसेस। नेक्स्ट आता है प्रॉफिट। प्रॉफिट क्या होता है, जो हमको फ़ायदा मिल रहा है, जो हम उसके ऊपर कमा रहे हैं। The excess of revenue over its related expenses during an accounting for accounting year is profit. जैसे अभी हम एक पेन का ही लेकर चलते हैं तो प्रॉफिट हमने निकालना है, रेवेन्यू हमारा हुआ था सेवन, हमने प्रोडक्ट सेवन का सेल किया था, एक्सपेंसेस मतलब कॉस्ट उसकी थी फाइव रुपीज़, तो क्या हो गया रेवेन्यू सेवन एक्सपेंसेस फाइव, जब माइनस किया तो हमारा प्रॉफिट कितने का आ गया, टू रुपीज़ का। तो रेवेन्यू जितने में हम उसको सेल करते हैं, कॉस्ट जितना उस पर बनाने का खर्चा आया, दोनों को जब लेस कर देते हैं तो हमारा प्रॉफिट आ जाता है। नेक्स्ट आता है gain. A non-recurring profit from events or transaction incidental to business such as sale of fixed assets, appreciation in the value of an asset, etc. अब दोनों चीज़ों में डिफरेंस होता है। प्रॉफिट किस पर कमाया जाता है, जिस चीज़ों में हम डीलिंग्स कर रहे हैं, जो हमारे गुड्स हैं, जो हमने प्रोडक्ट सेल किया और उसके ऊपर हमने कमाया, वो हमारा प्रॉफिट होता है। और गेन क्या होता है, गेन कभी-कभी होने वाला आपका प्रॉफिट होता है। लेकिन गेन इसको क्यों बोलते हैं, जैसे फिक्स्ड एसेट आपने सेल की और उसके ऊपर कोई पचास हज़ार की फिक्स्ड एसेट थी, आपने साठ हज़ार की सेल कर दी, तो वो जो टेन थाउजेंड का आपको प्रॉफिट हुआ उसको हम प्रॉफिट नहीं, उसको हम गेन बोलते हैं। दोनों में डिफरेंस होता है। जो आपका जो हमारा गेन होता है ये नॉन रेकरिंग नेचर का होता है और जो आपके प्रॉफिट होते हैं वो रेकरिंग नेचर के होते हैं, मतलब बार बार होते रहते हैं। नेक्स्ट आता है लॉस। अगर आपने पाँच रुपये का प्रोडक्ट चार रुपये में सेल कर दिया तो ऑब्वियसली बात है आपको क्या हो गया, लॉस हो गया। तो the excess of expenses of a period over its related revenues is termed as loss. Expenses हमारे फाइव हुए थे, अगर आपने उसको सेल चार में कर दिया तो आपका लॉस कितना का आ गया, वन रुपीज़ का। नेक्स्ट आते हैं गुड्स। जिस भी चीज़ का आपका बिजनेस है उसको हम क्या बोलते हैं, गुड्स। जैसे अगर हमारा कपड़े का बिजनेस है तो जितना भी हमारे शॉप के अंदर कपड़ा है हम उसको क्या बोलेंगे, गुड्स बोलेंगे। The products in which the business deal in, जिस भी प्रोडक्ट में वो डील करता है वो उसके क्या होते हैं, goods. The items that are purchased for the purpose of resale and not for the use in the business are called goods. ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जो आप रीसेल के पर्पज़ से खरीदते हो, अब हमारा बिजनेस कपड़े का है तो हम उसको रखना तो नहीं चाहेंगे, हम उसको क्यों लेकर आए हैं, सेल करने के पर्पज़ से, तो उसको हम बोलेंगे गुड्स। नेक्स्ट आता है परचेजेस। गुड्स को जब आप परचेज करते हो तो हम उसे बोलते हैं purchases. The term purchases is used only for the goods produced by a business for resale. Resale के लिए आपने जो गुड्स को परचेज किया उसको टर्म को बोलते हैं हम परचेजेस। ट्रेडिंग मतलब जो सिर्फ परचेज सेल करती है उसके लिए तो फाइनल गुड्स, जैसे कपड़े का बिजनेस है तो वो कपड़ा ही क्या हो गया उसके लिए परचेजेस हो गए। और मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न जो उस गुड्स को प्रोड्यूस करती हैं उसके लिए जो उसने रॉ मटेरियल परचेज किया वो उसकी परचेजेस हो गई। और परचेजेस दोनों टाइप की हो सकती हैं, आप कैश में भी परचेज कर सकते हो और क्रेडिट में भी। अब नेक्स्ट टर्म है परचेज रिटर्न। अगर गुड्स आपके अकॉर्डिंग नहीं आए, जैसे आपको चाहिए थे वैसे नहीं रिसीव हुए, तो अगर आप उनको वापस कर दोगे तो वो आपके परचेज रिटर्न्स हो जाएंगे। नेक्स्ट आती है सेल्स। जब आप गुड्स को सेल करते हो, जो भी यानी कि आपने अब आपका जैसे बिजनेस कपड़े का है तो आप जो कपड़ा सेल कर रहे हो वो आपके क्या हैं, sales. Sales are total revenue from goods sold और services provided to customer. Sale करके जितना भी आप, आपने जो भी गुड्स सेल किए वो आपकी क्या हो जाएंगी, सेल्स। सेल्स भी दोनों टाइप की हो सकती हैं, cash sales and credit sales. Sales return, अगर गुड्स जैसे कस्टमर की स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग नहीं थे तो अगर वो वापस कर देता है तो वो हमारी सेल्स रिटर्न हो जाएंगी। नेक्स्ट आता है ट्रेड रिसीवेबल। ट्रेड रिसीवेबल क्या होता है? ट्रेड रिसीवेबल के अंदर हम दो चीज़ों को ऐड, दो चीज़ें आती हैं। नंबर वन है डेटर्स। डेटर्स कौन होते हैं? जिनको आप क्रेडिट के ऊपर गुड्स सेल करते हो। मतलब हमने गुड्स अभी क्रेडिट पर सेल किए, वो हमको फ्यूचर में उस चीज़ की पेमेंट करेंगे, तो अभी तक तो पेमेंट नहीं आई, तो वो हमारे क्या बन जाते हैं, डेटर्स। डेटर्स हमारी एसेट्स होती हैं क्योंकि हमको फ्यूचर में उनसे पैसा मिलेगा, तो वो हमारी क्या होती हैं, एसेट्स होती हैं। Debtors are person or other entities to whom business has sold goods and services on credit and amount has not received yet. जिसको आपने क्रेडिट पर सेल किया है और अभी तक आपको पैसे नहीं मिले हैं, वो आपके डेटर्स हो जाते हैं। ठीक है? और सेकंड क्या है? बिल्स रिसीवेबल कई बार क्या होता है, जैसे हमने किसी को क्रेडिट पर गुड्स सेल किए तो वो हमको अभी पेमेंट करने के बजाय हमको क्या करता है, एक बिल बना कर देता है कि मैं आपको तीन महीने के बाद या चार महीने के बाद इन गुड्स की पेमेंट कर दूँगा। तो वो क्या होते हैं बिल्स रिसीवेबल कि हमको तीन महीने या चार महीने के बाद उसकी पेमेंट रिसीव हो जाएगी। और जो ट्रेड रिसीवेबल होते हैं वो इन दोनों को मिलाकर बनते हैं debtors and bills receivable. Next आता है ट्रेड पेबल्स, सेम है ट्रेड रिसीवेबल्स की तरह, इसके अंदर दो चीज़ें आएंगी, creditors and bills payable. Creditors कौन होंगे? जिससे हमने क्रेडिट पर गुड्स परचेज किए हैं, हमको उनको फ्यूचर में उस चीज़ की पेमेंट करनी है, तो जिसको हम फ्यूचर में पेमेंट करते हैं वो हमारी लायबिलिटीज़ होती हैं, तो क्रेडिटर्स भी आपकी लायबिलिटीज़ हैं। और जैसे हम बी आर में कर रहे थे बिल्स रिसीवेबल में कि वो हमको बिल बना कर दे देते हैं, वैसे कई बार हमने क्रेडिट पर गुड्स परचेज सेल किए, गुड्स परचेज किए और हमने उनको क्या किया, एक बिल बना कर दे दिया कि हम तीन महीने या चार महीने बाद पेमेंट करेंगे, तो वो आपके क्या हो जाते हैं, बिल्स पेबल। ये भी आपकी लायबिलिटीज़ में आते हैं। ट्रेड पेबल्स के अंदर दो आइटम्स इंक्लूड होती हैं, creditors and bills payable. Next आता है डिस्काउंट। डिस्काउंट क्या होता है? जो भी गुड्स हैं उसके ऊपर अगर आपको उसका जो भी प्राइस है उसके ऊपर अगर आपको कुछ छूट मिलती है तो वो आपकी क्या होती है, डिस्काउंट। डिस्काउंट टू टाइप्स का होता है, trade discount and cash discount. Trade discount क्या होता है? The purpose of this discount is to persuade the buyer to buy more goods. हम उनको डिस्काउंट देते हैं ताकि वो ज़्यादा परचेज करें। It is offered at an agreed percentage of list price at the time of selling goods. जो भी गुड्स का लिस्ट प्राइस होता है, जितने में भी वो गुड्स बने हैं, उसके ऊपर आपको ट्रेड डिस्काउंट दिया जाता है और ये हम अकाउंट्स के अंदर रिकॉर्ड नहीं करते हैं। सारे कस्टमर्स के लिए सेम होता है जो आपका ट्रेड डिस्काउंट होता है। नेक्स्ट आता है कैश डिस्काउंट। कैश डिस्काउंट क्यों क्यों दिया जाता है? ताकि जो आपका कस्टमर है वो आपको कैश में पेमेंट कर दे। अगर हम कहते हैं कि अगर आप हमें अभी पेमेंट करते हो तो हम आपको पाँच परसेंट का कैश डिस्काउंट प्रोवाइड करेंगे, ताकि हमको कैश में पेमेंट मिल जाए, क्रेडिट पर हमको सेल ना करने पड़े। तो हम कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए क्या करते हैं, कैश डिस्काउंट भी प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट आता है स्टॉक। स्टॉक क्या होता है? गुड एक टाइम पर हमारे पास जो भी गुड्स पड़े हैं, अगर हम उसको क्या करते हैं, मनी की फॉर्म में मेज़र करते हैं, वो हमारा होता है stock. The goods available with the business for sale on a particular date is known as stock. एक पर्टिकुलर डेट, जैसे अगर हम आज कहें, हम उसकी वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं अपनी शॉप में जाकर, तो वो आपके क्या हैं, स्टॉक होते हैं।
नेक्स्ट आता है वाउचर। वाउचर क्या होता है? जब भी आप गुड्स को परचेज सेल करते हो तो हम एक डॉक्यूमेंट बना कर देते हैं, इनवॉइस बना कर देते हैं, तो वो क्या होते हैं आपके वाउचर, जो आपका क्या करता है, एक प्रूफ का काम करता है कि आपने गुड्स परचेज किए थे, इसी शॉप से किए थे, इतने प्राइस में किए थे, इतनी क्वांटिटी में किए थे, सब कुछ सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको उस इनवॉइस के ऊपर, उस बिल के ऊपर गिवन होती है। The documentary evidence in support of a transaction, आपने किसी से ट्रांजेक्शन की है और उसके बदले में आपको एक डॉक्यूमेंट एज अ प्रूफ वो दे रहे हैं। For example if we buy buy goods for cash we get cash memo. अगर आप कैश में परचेज करते हो तो आपको कैश मेमो मिलता है, और अगर क्रेडिट पर परचेज करते हैं तो हमें इनवॉइस मिलता है, ठीक है। और जब आप पेमेंट करोगे तो आपको we get a receipt, तो जब आप पेमेंट कर दोगे तो वो आपको क्या मिलेगी, रिसिप्ट मिल जाएगी। तो वो जो डॉक्यूमेंट है जो एज ए प्रूफ काम कर रहा है कि आपने पेमेंट कर दी है या नहीं, आपने गुड्स क्रेडिट में परचेज़ किए हैं या कैश में परचेज़ किए हैं, वो जो एविडेंस होता है, प्रूफ होता है, वो होता है आपका वाउचर। और लास्ट है हमारा गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। ये अभी कुछ साल पहले ही आया है, एक दो साल पहले ही। गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स आया क्यों था? इंडिया के अंदर जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस चल रहे थे उन सबको रिप्लेस करके एक ही क्या किया था, टैक्स को इंट्रोड्यूस कर दिया था, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जिसके अंदर हमारा मेन मिशन क्या था या थीम क्या थी, वन नेशन वन टैक्स, ताकि एक नेशन के अंदर एक ही टैक्स काम करे, अलग-अलग तरह के टैक्सेस ना हो। तो जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस थे उन सबको रिप्लेस कर दिया था। इनडायरेक्ट टैक्सेस में कौन-कौन से आते हैं, जैसे value added tax, excise duty, entertainment tax, इन सब टैक्सेस को हटाकर सिर्फ एक ही टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया जो कि है जीएसटी। तो ये थी हमारी कुछ basic accounting terms. Thank you.